नमस्कार मैं हूँ मनोहर मनोज पुनाकार्जकरम सत्य असत्य और अर्द सत्य में दोस्तों आज हम बात करेंगे विपक्ष के एक धुरंधर नेता देश में समाजवादी धारा के एक अंतिम बड़े नेता और भारत देश के उत्तर की पट्टी के एक जाती विशेश जो राजनितिक रूप से बेहर सजग और सक्रिय है उसके एक बड़े सरवमान नेता मुलाइम सिंग यादो के इंतगाल के बार हो रही उनकी चर्चाओं पर दोस्तों पिछले करीब चार दसक से भारत की राजनितिको बड़े ही गौर से और बड़े ही नजदीक से देखने के तजुरवा होने के कारण मैं भी मुलाइम सिंग यादो को करीब करीब 1984 से बड़ा ही क्लोजली अवजर्व कर रहा हूं दोस्तों जिस तरीके से मुलाइम सिंग यादो की मेरानता में मृत्व हो गई और उसके बाद क्या देश का सत्ता पक्ष हो देश का विपक्ष हो और देश की सिविल सोसाइटी हो, मीडिया हो, मुलाइम सिंग यादो के वेक्ततों और कृततों को लेकर तमाम गुरगानों में वैस्त रहा दोस्तों मैं ये कहना चाहूंगा कि मुलाइम सिंग यादो इस तरीके की टिपणी और चर्चा के लिए डिजर्व करते थे मुलाइम सिंग यादो कहने के लिए तो हम कह सकते हैं कि तमाम बीरोधावासी चरित्रों से एक तरह से लैस थे उन्होंने शुद्ध विपक्ष की राजनीती की एक समय वदेश के गैर कांग्रिस वाद की समाजबादी धारा के अगणी नेताओं में से थे तो एक समय आया कि वदेश में गैर भादपावाद के खिलाफ गैर भादपावाद की स्रेणी के भी अगणी नेताओं में अपने आपको शुमार किया इसकी वज़ा ये है कि मुलाइम सिंग यादो चाहे जिस भी प्रिष्ट भूमी से आते हूं इटावा के एक सधारन ग्रामिड अहिर परिवार से बिलोंग करने वाले मुलाइम सिंग यादो सुर्वात के दौर में इंटर कॉलेज के सिक्षक थे लेकिन पहलवानी उनका एक जातिय प्रिष्ट भूमी की वज़ा से एक बड़ा ही उनका शौक रहा पहलवानी में उन्होंने नाम कभाया और कहीं न कहीं उन्हीं पहलवानी की कला और प्रतिभा ने उनके लिए राजनीत का भी दौर खोल दिया बताया जाता है बकॉन मुलाइम सिंग यादो ही कि कुस्ति के दवरान जब उन्होंने एक जगा विजय हासिल की तो एक व्यक्ति ने उन्हें सीधे सीधे राजनीत में आने का उफर किया और मात्र 27 साल के उमर में 1967 में गयर कांग्री स्वाद और लोहियावाद और समाजवाद की उस आंधी में मुलाइम सिंग यादो का भारती राजनीत में पणारपड होता है और वगह एक विरहाईक जीत करके आते हैं और उसके बाद मुलाइम सिंग यादों का जो राजनितिक केरियर शुरू होता है वो उनके मरने तक जारी लाता है 83 साल की उमर में मिर्तु को प्राप्त मुलाइम सिंग यादों का अगर मैं 1984 के बाद का केरियर देखता हूँ तो मुझे सबसे पहले याद आता है कि उस समय माया एक बड़ी ही प्रतिष्ट राजनितिक पत्रका हुआ करती थी तो उसमें एक स्टोरी आई थी कि उस समय भारत में विपक्ष के एक बड़े धुरंधर नेता चौधरी चरण सिंग जो जनता पार्टी के एक में पेलर थे और एक वक्त में उन्होंने मुराजी रेसाई को डिच करके कॉंग्रेस के सपोर्ट से वो परधान मंतरी बने और उन्होंने भारत में पिछडे और दलित की राजनीत का एक तरह से आगाज किया मुझे याद आता है कि उन्होंने सबसे पहले दलित मजदूर किसान पार्टी बनाई जनता पार्टी से विलग होने के बाद उसके बाद उन्होंने लोक दल बनाया और उस लोक दल में जो उनके सार्थी थे जो अलग-अलग राज्यों के छत्रव थे उसमें बिहार के चौदरी चरण सिंग के गल में हर्याना से देवीलाल कुंभा राम आरे और उत्तर प्रदेश से मुलायम सिंग यादो जुड़े थे मुझे याद आता है कि जब बिहार के बाद चुकि बिहार में करपुरी ठाकुर एक सरव मानने नेता थे उत्तर प्रदेश में नेत्रत् कोशल का परिचे रेते हुए जिस तरीके से चौधरी चरण सिंग को साधा और चौधरी चरण सिंग को विवश्च किया कि वह उत्तर प्रदेश के लोकदल के रेता गरूप में मुलायम सिंग यादों को उन्होंने प्रतिस्थापिट किया तब से मुलायम सिंग यादों की जो राजनितिक जो चढ़ाव की जो यात्रा शुरू हुई वह कभी रुकने का नाम नहींगी दोस्तों उसके बाद देश में 1987 में एक नया राजनितिक घटना करम हुआ कॉंग्रिस के बागी नेता वीपी सिंग पूरे देश में भरष्टाचार के खिराफ एक अवियान के हिरो बने वो फोर्स के बहाने वह विपक्षी येत्ता का जरता पार्टी के बाद से एक दूसरा चरण आरंब करते हैं और इसके तहत हर्याना में नए नए विजित हुए देवी लाल जिनकी सरकार बनी थी देवी लाल का सहारा मिलता है बिहार में करपूरी ठाकूर की उसी दवरान मृत्तू हो गई तो उसके बाद बिहार में उन्हें लालू यादो नितिस कुमार और अगुनाद ज्या का आस 1989 में कॉंग्रस पार्टी की हार होती है और भारतिय जैनता पार्टी अर्वामपंती पार्टियों के सहीगों से जैनता दल केंदर में सरकार बनाती है बीपी सिंग के ने तरत्व में उसी दोवरान उत्तर पर्देश में विधान सभाकिव्य का बी चुनाओ गुवा और उस चुराव में जरता दल को वहुमत मिला और जरता दल के जब लीडर चुनने की बात आई तो मुलायम सिंह यादो और अजिज सिंग चोधरी चर्न सिंह के बेटे में बिलकुल आमने सामने की लडा ही हुई और मुलायम सिंग यादो ने समर्थन के आधार पर विधाईकों के समर्थन के आधार पर अजीद सिंग को पटकनी दी और बीपी सिंग नहीं चाहते थे कि मुलायम सिंग यादो उत्तर प्रदेश के मुखमंतरी बने उनकी पहली पसंद अजीद सिंग ते लेकिन मुलायम सिंग यादों ने नितरत्य की बागडोर समाली और उत्रप्रदेश के मुखमंत्री बने लेकिन बीपी सिंग के जब मंडल का अभियान आता है फिर मंडल के बाद जब भारती जनता पार्टी उनको समर्थन देना बंद करती है और राम जनम भूमी को ले करके लाल के साडवानी यात्रा पर निकलते हैं तो सबसे पहले उनकी यात्रा को बिहार के नौन्युक्त मुखमंत्री लादू पर साथ रोकते हैं जबकि लादू यादो भी बीपी सिंग की पहली पसंद नहीं थे लेकिन बीपी सिंग ने जब देवी लाल को काउंटर करने के लिए जब मंडल कमीशन की घोशना की अब उस मंडल कमीशन पर सबसे पहले उन्हें लालू यादो का साथ मिला लेकि मुलायम सिंग यादो इस मावले में बेहत चोकरने थे को वह बीपी सिंग को अपना नेता नहीं मानेंगे चोकि दोनों उत्रप्रदेश से बिलों करते तो ऐसे में जिस लालू यादो को मुखमंत्री बनाने में बीपी सिंग ने उतना सपोर्ट नहीं किया था उनकी पहली पसंद रांसुंदर दास थे लेकि लालू यादो ने जिस तरीके से आडवानी की रस्यात्रा को लेकर एक कड़ा स्टेंड लिया और आडवानी को समस् बानी की रस्यात्रा बीपी सिंग के लिए नागवार कुजर रही थी वह कहीं समाजी किन्याय और मंडल की राजनीति में लगे थे और भारतिय जनरता पार्टी राम रस्यात्रा के जर्ये कमंडल की राजनीति में उतर आई थी वह एक हिंदुत की राजनीति करना चाह रही तो मंडल और मंदिर का ये जो क्लैस हुआ उसमें एक तरफ लालू यादो बिहार में मंडल के मसीह बनकर के उभरते हैं और वीपिश सिंग के बहुत बड़े दाहिने हाथ बनते हैं तो दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंग यादो उपरी तोर पर तो मंडल का स अख्रपंति हिंदूबादी धड़े उस अयोध्या के बाबरी मस्जिद में खड़े होते हैं और बाबरी मस्जिद पर कहीं न कहीं किसी पूजा या कोशी परिकर्मा के राम पर वह एक पूजा करना चाहते हैं सरकार को इस बात का अंदेशा लगता है मुलायम सिंग याद यादों बी एक तरीके से सेखुलरिज्म के याए मूसलिंघ पंति राजनीत के यादोने मुलायम सिंघंग यादों ने स्ठेंड लिया वा लालू याधो के स्ठेंड से थोड़ा जाभास है धंतिक था लालू यादोके स्ठेंड से कम blessed क्या धार शेकी स्नेद्नें आगामी जब मुलाइम सिंग यादों को तुरंत चुराओं का जब सावना करना पड़ा तो उनकी हार होती है और उस हार को भली भारती मुलाहीम्ज सिंग यादो स्युकार करते हैं और मुला 집 सुर्णता गयर के नहिता होते हैं लेकिन वह तरक वी आपको अलग घोसित करते हैं तो एक तरफ मुलायम सिंग्यादों दो मोर्चे पर लड़ाई सुरू करते हैं से कुलरिजम को लेकर के वह भारती जनता पार्टी और हिंदू धड़े के खिलाफ जाकर के अयोग्द्या में कार्शेव को पर गोरी चलवाते हैं तो दूसरी रहे आरक्षण विरोधी आंदोनन और सिर्फ सेल्फ इमोलोशन को लेकर के भी मुलायम सिंग्यादों संवेदन शील रहते हैं और यह खुलेयां घोषणा करते हैं कि हम भूरवाल साफ करों का समर्थन नहीं करते हैं हम भूमिहार राजपूर ब्रांवन कायस्त का जुनार की घोषणा करते हैं और एक नई पार्टी समाजवादी पकी पार्टी का एलान करते हैं तो दूसरी तरफ भारत्य जन्ता पार्टी के नेता कल्लान सिंगो वह एक तरसे कहीं न कहीं एक तरसे उन्हें बढ़ाई देते हैं और बड़े ही सालीनिता के साथ अपनी हार को सेकुलरबाद के एक नए आदर्श को लेकर के अपनी राजनीत करेंगे समाजवारी पार्टी के कार्य करता को विस्तार देते हैं और वह सोशल जश्टिस और स्यकेलरजिम लेकर विपि ग़िए अपसिप लेते हैं एक ऐसा स्टेंड जिसमें राजनितिक चलाकी नहीं दिखती जिसमें राजनितिक फायदा नहीं दिखता जिसमें उन्होंने एक तरसे मुख्यमंत्री की कुर्सी का एक तरसे परत्याग करते हैं उत्तर प्रदेश में हिंदू बहुल मतदाताओं के बीच भी वह एक कन्विक् इसकी भारती जनता पार्टी के बाद एक सबसे बड़ी पार्टी में तब्दिल हो जाती है और उसके बाद मुलायम सिंग यादो बसपा कासी राम की बसपा पार्टी से समझावता करते हैं और कहीं दे जनता पार्टी को कौंटर करने के लिए एक बड़ा सोसल इक्वेशन त यार करते हैं और भारतिय जनता पार्टी के बरक्स अपने आपको खड़ा करते हैं तो मुलायम सिंग यादो एक सिध्धानतवादी राजमीत के लिए जाने जाते हैं वह लालू यादो की तरह इरिटेटिंग बयान नहीं देते वह उनमें अहंकार और दंब नहीं दिखाई भारतिय जनता पार्टी के कौर हिंदू मतराताओं के प्रती भी अपने पनी पड़ती सिंपःति जताने का स्पेस भी म्हाल्य प्रदान करते हैं वह एक तरफ कहते हैं कि मैं भी हनमान का भग्त हूँ। मैंने एक 이 मस्ज", के महले देश के तमाम मंद्रों को बचाने का काम किया है तो कही न कहीं मुलायम सिंग यादों की राजनीत के अपने एक आइडिलोजिकल स्टेंड भी दिखाई पड़ते हैं तो दूसरी तरफ उनके राजनीत के कुछ पॉलिटिकल स्टेंड भी दिखाई देते हैं उन्हें पता है कि उत्तर प्रदेश की 20% दाबादी मुस्लिम है और मुस्लिमों के जब इस मैटर पर जब उनका वो साथ देते हैं तो कहीं न कहीं मुस्लिम भूट बैंक उनके तरफ तो आता ही है दूसरी तरफ वह उत्तर प्रदेश की तमाम पिछली जातियों के भी दारली और नेता बनकर के पहले से ही करते हैं अगलि जाकी के वो तमाम जो माफिया नेता हैं जिसमें की शुक्ला और जिसमें की तिवारी यह सारे मुराहम सिंग्रिण के समर्थे बन जाते हैं और फिर उसके बाद मुरायम सिंग यागव नक्यवल उस्तर प्रदेश की एक बड़ी पॉलिटिकल फोर्स बनते हैं बलकि वह समूचे देश में भारतिय जनता पार्टी के खिलाफ एक आइडेलोजिकल और पॉलिटिकल स्टेंड लेने वाला एक सबसे बड़े नेता के रूप में अपने आपको भारते हैं फिर उनिस सो पिच्चानमे और चानमे में जब देवगवडा की सरकार बनती है जब उनाइटेट फ्रंट बनता है तो मुरायम सिंग यादों एक मजबूत फ्रंट के रूप में उसमें शामिल होते हैं देश के रक्षामंतरी बनते हैं और मौके मौके पर वलालू यादो और बीपी सिंग को कड़ी सबक भी सेलग सिखाते हैं तो कहीं न कहीं देश में जो सेकुलरिजिम जो सोसलिजिम जो राष्टवाद धर्मेदर प्रक्षटावाद और समाजिक नायवाद की त्रिकोन पर चल रही राजवीत के म में वो उत्तर प्रदेश की अगड़ी जातियों का भी समर्थन हासिल करते हैं वहाद से जैनता पार्टी के तमाम नेताओं से भी उनके बड़े अंतरंग और मधूर समंद बने रहते हैं जबकि लालू जादो के साथ ऐसी बात नहीं देखी गई और साथ-साथ मुलायम सिं यादो कॉंग्रेस का समर्थन लेने में कोता ही भरते हैं तो ऐसे में मुलायम सिंग्यादो का जो यह सफर शुरू होता है कि फिर उसके बाद वह 2003 में वह उत्तर प्रदेश के मुख्मंतरी बनते हैं और मुख्मंतरी के रूप में अटल विहारी बाद में भी उनका समर्थ करते हैं और फिर उसके बाद भारते जनता पार्टी वहां कम्योर होती है कहने के लिए तो भास्ते जनता पार्टी के लोग भी अंदर खाने से इस बात को जानते हैं कि हमें हमारा मुलायम सिंग्यादो ने बिरोज भी जरूर किया है लेकिन कहीं ले कहीं हमें कॉंग्रेस के बजाए भारते जनता पार्टी को भी इस राजनीत के पटल पर चलायमान रखने में हमें मदद की है तो मुलायम सिंग यादों का जो व्यक्त तो और भी कई पहलों से मुख्रित होता है कि मुलायम सिंग यादों पर भी कुछ CBI के केस आए कभी कॉंग्रस ने उन पर प्रेसर टैक्टिस की तो कभी बीजेपी ने भी नरंद्र मोजी के नतर्तों में की लेकिन अपने मधुल संबंधों और अपने विशाल दायरे की वज़े से मुलायम सिंग यादो को किसी नियाईक सुनवाई का सामना नहीं करना पड़ा उन्हें जेल के सिख्षों में नहीं जाना पड़ा और उन्होंने भी भारत की रागनीत में चल रही डाइनिस्टी पॉलिटिक्स को अपनाया लेकिन उसमें कहीं भी एक तरह से ओफेंडिंग नहीं पड़ा आया कि 2013 में अपने राजनीती की बाग रोर और विरासत अख्लेस यादों को सौखते हैं और अख्लेस यादों भी कहीं न कहीं अपने पिता के संस्कार और अपने व्यक्तित क्रितों की वजह से उत्तर प्रदेश की राजनीत में आत्मसाथ कर दिये जाते हैं और उत्तर प्रदेश में वह 2012 में वह उत्तर प्रदेश के भी मुख्यमंत्री बनते हैं और मुलाइम सिंग यादों कहीं से भी ऐसा नहीं लगता कि वह अपने पुत्र मोह में उसी तरीके से जकड़े हैं जैसे लालू और जैसे देवी लालते बलकि मौके दर मौके अख्लेस फ्रदय दीश को निरंतर नसीहते देते रहें सालशstrongी गमंज पर खुलेआम अपने पुत्र अख्लेस यादों की आल Twice और अपने भाई को अख्लेस यादों की विस्तार की बात हो देश के तमाम पृष्ट भूमीं चायओ अदोगित जगत के होvat फिल्म जगत के होjug समाज के नामी करऊ हस्तियां होjug या खुल मिला करके समाजिक समरस्ता को ले करके हो भुलायम सिंव्यागों ने कभी भी भारत के उनगे राजनित्तिक दलों और नेताओं की तरह वह इसी मुस्लिम पॉलिटिक्स नहीं की जिसमें की पॉलिटिकल मिस एडवेंचरियम दिखाई देता हो, जिसमें हमारे नेता और आजनेतिक दल यहां तक की पाकिस्तान परस्ती भी बयान दे दिया करते हैं, लेकिन मुलायम सिंग यादों ने कभी भी इस तरीके की बयान द करके भी जीए, लेकिन ही अब ठीक है कि अपने समकालीन राजनीति के दौर में, इस कल्जुगी राजनीति के दौर में जो तमाम बीमारियां आई कि वो धन सकता, ग्लेमर सकता, बंसवाद, पैसे का मोह ऐसा नहीं है कि वो विशुद मुलायम सिंग यादों इन आरुपों से एक तरसे मुक्त थे, कही न कही मुलायम सिंग यादों पर भी अमर सिंग और उनके तमाम बिजनस और फिल्म इंडस्ट्री के लोगों से ज़्यादा अंतरंगता एक तरसे बढ़ाने का और फैलाने का अरोप लगा, अपने पार्टी के कार्यकरताओं क्यों बेक्षा की क कीमत पर इन नेताओं को प्रस्रा देने की विबात उठी, कभी आजम खानूं को छोड़ करके गए, कभी राजबबर छोड़ करके गए, फिर अमर सिंग कभी छोड़े, कभी आए, तो कभी उनका अपने पुत्र के साथ भी पोलिटिकल क्लैस हुआ, कि दोनों ने एक दूस भारतिय राजनीति के आकास में, एक नक्षत्र के रूट में प्रसिस्ठापिट किया, जिसे हम यह जान सकते हैं, उन्हें धर्ति पुत्र के नाम से क्यों बुलाया जाता, उन्हें नेता जी के नाम से क्यों संबोरित किया जाता, उनका पहनावा, उनका उड़ावा, उनकी बिल्कुल साधगी जिसमें कि कहीं से भी हंकार नहीं टपकता था, कहीं से भी इरिटेटिंग और कट्टर बयानों से लबरेज नहीं होता था, अपने धूर विरोधी भारते जनता पार्टी में नरंदर मोदी की भी परसंसा बटोर लेना, अटर विहारी बाटपेई और आड मुलायम सिंग की मरदानगी को वेक्त करता है, और यहीं वज़ा है कि मुलायम सिंग यादो भले लालू यादो के बाद में संबंदी बन गए, लेकिन लालू यादो की जो राजनीतिक जो शैली थी, उसका उन्होंने निरंतर और सदेव समर्थन नहीं किया, मुलायम सिंग यादो कहीं न कहीं, चंदरशेखर के संसखारों से के छापके नेता थे, राम और यह जैप्रिकाद नärायन के छापके नेता थे, और देश की तमाम राजनीतिक पीड़ी में सब बड़े नेताओं का संबाद करने वाली संसकार को जीने वाले नेता थे, पılmış्त्रकार उसकार रही थी और वो सुनील तिर्पाठी जो मेरे दोस्त थे जो आज दुनिया में नहीं है वो सीरे मेरे को हाथ पकड़ करके ले गए और सीरे मुलाइंट सिंग्यादों के सामने कहे कि नेता जी ये मनोहर मनोज है और ये भारतिय युवा पत्रकार संगतं के अधक्ष है तो फिर नेता जी ने एक थोड़े गौर से मुझे देखा और फिर कहा कि हम लोग अभी फुर्सत में मुलाकात करेंगे लेकिन अखबारों पत्रकाओं और तमाम इस चार दसक की भारतिय की राजनीती की उठा पतक और प्लिटिकल ठिएटर में जो मैंने मुलाइम सिंह यादों का रोल दिखा मुलाइम सिंह यादो राजनीती के कंपल्शन में उत्तरप्रदेस के मसल अलीमेंट को कुछ बाहुबल element को जरूर्व प्रस्रे दिया करते थे अन्य था मुलायाम सिंग यादों की राजणीति की हर रिती नीती समवेद्रा से भरी ती सही सुनता से भरी थी और वह कहीं कहीं एक सक्षे और सहीद्रे मन की गुदगुदी वी करती थी तो फिर अंत में मुलायम सिंग यादों के देहावा आउसान पर उन्हें मैं अंतिम सरधांजरी अर्पित करता हूं और यह आशा करता हूं जो भारतिय राजमीत का जो बर्तमान दौर तमाम कलजुगी नेताओं और कलजुगी राजमीतिक रिती निती से लबरेग च अपने आप में भारत की राजमीतिक के भविस्ट को जाना बहतर बनाएंगे जाना सिधानतों, आदर्सों और नहितिकताओं से लबरेज बनाएंगे जहां परकिकेवल सुसासन की बात होगी और किसी में तरीके की पहचान की राजमीतिके कार्थों का बोल बाला नहीं होग तो दोस्तों इसी नोट के साथ मैं अपनी ये बात समाप्त करता हूँ फिर किसी मुद्दे पर फिर किसी सवाल पर पुरा बात होगी इजाज़त दीजिए नमस्कार जैहिंद गुडबाई शब बखर झाल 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 झाल